नमस्कार दोस्तों, DEFENCE SHOW में आपका स्वागत है। तो भारत का मोस्ट वांटेड Chota shakeel निपटा लिया गया है और एक बार फिर से हम Unknown Men को धन्यवाद देंगे। पूरी घटना बताता हूं आपको, बहुत ही बढ़िया खबर है भारत के लिए। बने रहो वीडियो में, सब्सक्राइब भी कर लो, मैं ऐसी खबरें आप तक पहुंचाता रहता हूं। देखो दोस्तों, जिस तरह से एक ट्रेंड ही चल रहा है कि pakistan में भारत के दुश्मनों को मार गिराने का, मतलब पिछले छह से सात महीनों में अगर आप देखोगे ना तो लाइन लगाकर जो भारत के दुश्मन थे, जो मोस्ट वांटेड आतंकी थे, जिन्होंने हमले करवाए थे भारत में, इनकी लाइन लगाकर अज्ञात हमलावरों ने इनका निपटारा कर दिया है। और बिल्कुल यह बात जग जाहिर है, खुद pakistan की सरकार इसे कबूल रही है कि भारत pakistan में लोगों की हत्या करवा रहा है। और सिर्फ यही नहीं, इन्होंने तो यूएन में जाकर तक कह दिया कि जो नया भारत है ये बड़ा खतरनाक भारत है भाई। मतलब एक समय आप याद करो, ऐसी चीजें होती थी कि कोई अगर हमारे देश में कोई अपराध करके दूसरे देश में छिप गया तो वहां पर हम कोई एक्शन ले ही नहीं सकते, हम हेल्पलेस हो जाते थे। खासकर आतंकियों के केस में तो ऐसा ही होता था। मतलब कोई आतंकी अगर यूएस में बैठा है या फिर किसी और देश में बैठ गया तो सालों तक केस चलता रहेगा, फिर जाकर वो देश मना कर देगा और तब तक वो आतंकी बच जाता था। लेकिन अभी क्या हो रहा है ना, सिर्फ pakistan ही नहीं बल्कि दुनिया भर में किसी भी कोने में, चाहे तुम अमेरिका चले जाओ, कनाडा चले जाओ या अफ्रीका के किसी जंगल में जाकर छिप जाओ, वहां जाकर भी हमारे जो Unknown Men है वो तुमको ढूंढ कर ढेर कर देंगे। और इसी की बात पूरी दुनिया के सभी देश कर रहे हैं, यूएस, कनाडा, सब भारत पर यह इल्जाम लगा रहे हैं। मीनवाइल हम भारत में मानने को तैयार नहीं है, हम ये कह रहे हैं कि जी हमने नहीं किया ये। लेकिन ऑब्वियसली एक देश को ऐसा कहना ही पड़ेगा, क्योंकि खुलेआम तो हम एक्सेप्ट कर नहीं सकते कि हम तुम्हारे देश में हमारे दुश्मनों को निपटा रहे हैं। हर देश भारत पर आज यही आरोप लगा रहा है कि ये अपने दुश्मनों को ढूंढ ढूंढ कर मार रहे हैं। तो ये कोई दुख जताने वाली बात नहीं है, बल्कि ये बहुत ही प्राउड करने वाली बात है। हाँ, लेकिन साथ साथ ये भी देखना होगा कि हमारे जो इंटेलिजेंस के अफसर हैं, जो हमारे जवान हैं, वो कहीं पकड़े ना जाएं, उसकी हमें पूरी व्यवस्था रखनी होगी। तो यही हुआ है pakistan में भी, भारत का जो मोस्ट वांटेड Chota shakeel था उसका गेम बजा दिया गया है। इस तरह की खबरें हैं। देखो, ये वही बंदा है जिसपे संजय दत्त को किसी जमाने में बंदूक देने के आरोप लगे थे। और जो हमारे थोड़े समझदार सब्सक्राइबर्स हैं उनको याद होगा जब मुंबई से यह हमलों को ऑपरेट किया जाता था, हर बड़ी छोटी घटना में मुंबई के इन्हीं लोगों का नाम सामने आता था। और आपको बता दूं कि ये जो Chota shakeel है ये असल में छोटा नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़ा ये अपराधी है। और Dawood का आप इसे एक राइट हैंड कह सकते हो, मतलब बहुत ही मेन आदमी था, खास आदमी था Dawood का, तो इसको निपटा दिया गया है। इस तरह की खबर आ रही है, बहुत ही बढ़िया खबर है। और जो भारत में नब्बे के दशक में धमाकों में हमारे नागरिकों की जान गई थी, उनको बिल्कुल आज एक श्रद्धांजलि जरूर मिली होगी। और जितने ये बाकी के आरोपी हैं इनका भी जल्द से जल्द काम हो जाए, यही मैं चाहूंगा, यही कामना करूंगा। आप बताओ आप क्या चाहते हो, comment सेक्शन में लिखो और ऐसी ही खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। जय हिंद, वंदे मातरम।